नमस्कार, मैं नंदिनी सिंह और आप देख रहे हैं kohramlive. कोरोना महामारी के दंश के बीच देश की वित्त मंत्री nirmala sitaraman ने 2021-22 का आम बजट संसद में प्रस्तुत किया। मंदी की कड़ी मार झेल रही देश की अर्थव्यवस्था को प्रभावकारी बूस्टर देने की बात पर वित्त मंत्री ने अपने भाषण में जोर देते हुए सबके विकास के वादे के विजन को दोहराया। वर्तमान में देश की जीडीपी नेगेटिव स्थिति में पहुंच चुकी है। इस स्थिति से निपटने के भरपूर प्रयास करने का दावा इस बजट में किया गया। आइए जानते हैं इस बजट से किन चीजों पर आपकी अपनी जेब ढीली करनी पड़ सकती है और कौन सी चीज देगी आपको राहत। स्टील प्रोडक्ट हुए सस्ते, वहीं विदेशी मोबाइल और चार्जर हो रहे हैं महंगे। सोना चांदी को लेकर खास तौर से महिलाओं का बहुत रुझान होता है। महिलाओं लगातार कह रही थी कि वित्त मंत्री चूंकि महिला है तो उनसे बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि महिलाओं को उन्हें ध्यान में रखकर कुछ फैसला ज़रूर लेंगी और ये बजट में उन प्रावधानों का ज़रूर जिक्र करेंगी जिससे महिलाओं को फायदा मिलेगा। वहीं सोना चांदी हुए सस्ते तो इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण हो रहे हैं महंगे। तांबे के सामान सस्ते हो गए हैं तो इंपोर्टेड कपड़े हो गए हैं महंगे। चमड़े के सामान सस्ते हुए तो सोलर इन्वर्टर हो गया है महंगा। कुछ बदलाव वैसे चीज में भी हुए हैं जो आपसे सीधे जुड़े हुए हैं। नायलॉन के कपड़े सस्ते हो गए तो रत्न महंगे। ड्राई क्लीनिंग हुए सस्ते तो ब्रांडेड जूते हो गए हैं महंगे। लोहे के उत्पाद हुए सस्ते तो ऑटोमोबाइल पार्ट्स हो गए हैं महंगे। इंश्योरेंस हो रहे हैं सस्ते तो वहीं सिल्क उत्पाद हो रहे हैं महंगे। बिजली हो रही सस्ती तो पेट्रोल डीजल हो रहे हैं महंगे। कृषि उपकरण होंगे सस्ते तो काबुली चने हो रहे हैं महंगे। जानते हैं बजट में और क्या-क्या। कोरोना काल में हेल्थ केयर सेक्टर को बड़ी सौगात मिली। हेल्थ केयर के बजट को चौरानवे हजार करोड़ रुपए से बढ़ाकर दो दशमलव तीन आठ लाख करोड़ रुपए कर दिया गया, जिससे लोगों को बेहतरीन स्वास्थ्य सुविधाएं दी जाएंगी। महामारी की गंभीरता को देखते हुए कोरोना वैक्सीनेशन के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए रखे हुए हैं। वहीं सरकार ने अपने आत्मनिर्भर भारत की ओर एक कदम बढ़ाते हुए आत्मनिर्भर स्वास्थ्य योजना के लिए चौंसठ करोड़ का बजट रखा है। स्वच्छ भारत मिशन के लिए वित्त मंत्री के पिटारे से एक दशमलव चार एक लाख करोड़ का बजट आवंटित किया गया। बजट में रक्षा पर मामूली बढ़ोतरी देखी गई। डिफेंस पर बजट को तीन दशमलव चार तीन लाख करोड़ से बढ़ाकर तीन दशमलव चार सात लाख करोड़ किया गया। इसमें हथियारों की खरीदी के लिए एक दशमलव तीन पाँच लाख करोड़ दिए गए हैं। रेलवे के लिए सरकार ने एक दशमलव सात लाख करोड़ के बजट का ऐलान किया है।
सड़कों के लिए वित्त मंत्री ने एक दशमलव एक आठ करोड़ के बजट का ऐलान किया। इस बजट के जरिए देश की सड़कों को बेहतरीन बनाया जाएगा। सार्वजनिक बस परिवहन सेवा को बढ़ाने के लिए 18,000 करोड़ के लागत की नई योजना लॉन्च की गई है। बीमा कंपनियों में एफडीआई को उनचास फीसदी से बढ़ाकर चौहत्तर फीसदी कर दिया गया है। वहीं बैंकों के लिए बीस हजार करोड़ रुपए का इंतजाम किया गया है। जल जीवन मिशन के लिए दो दशमलव आठ सात लाख करोड़ तो वायु प्रदूषण के लिए दो दशमलव दो एक करोड़ के बजट का प्रावधान किया गया है। किसानों को नई सौगात देते हुए एमएसपी डेढ़ गुना बढ़ाया गया है। कृषि कानून पर विरोध के बीच किसानों को लुभाने के लिए बड़ा कदम हो सकता है। वहीं खेती के लिए 2021-22 में 16.5 लाख करोड़ का कर्ज दिया जाएगा। 75 साल से ज्यादा के बुजुर्गों को राहत मिलेगी। बुजुर्गों की कमाई अगर केवल पेंशन और ब्याज से हो रही है तो इनकम टैक्स रिटर्न नहीं भरना पड़ेगा। किफायती घरों के लिए होम लोन लेने का ब्याज पर डेढ़ लाख रुपए की अतिरिक्त छूट को और एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ये पहले से मिल रही दो लाख रुपए की छूट के अलावा है। इसे 2019 में लागू किया गया था। नए प्रोजेक्ट पर सरकारी खर्च को चार दशमलव तीन नौ लाख करोड़ से बढ़ाकर पाँच दशमलव पाँच चार लाख करोड़ रुपए किया गया है, जिससे आने वाले समय में सरकारी नौकरियों में इजाफा हो सकता है। ये बजट किसी के लिए है राहत तो किसी के लिए है आफत।